Hello everyone, I am Sarita, welcome back to my channel glowing India. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी facial massage के कुछ बेसिक स्टेप जिससे हम अपने स्किन को हेल्दी और चार्मिंग बनाए रख सकते हैं। बट इससे पहले हमें जानना ज़रूरी है कि हम facial massage क्यों करें। कहने का मतलब है कि हम इसके फ़ायदों के बारे में जानेंगे कि हम मसाज क्यों करें, कि हमें क्या फ़ायदा होगा मसाज करने से। दोस्तों, मसाज करने से हमारी जो मसल्स हैं वो टोन रहती हैं, जिसका असर हमारे स्किन पे साफ देखने को मिलता है। मसाज करने से हमारा ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे हमें नेचुरली ग्लो मिलता है। मसाज करने से हमारे ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स की प्रॉब्लम अगर हमें रहती है और मसाज हम करते हैं तो वो लूज हो जाते हैं और थोड़ा सा स्क्रब करने से वो इजीली निकल जाते हैं। और मसाज करने से wrinkles, Fine Lines, झुर्रियाँ जो हमें समय से पहले आ जाती हैं वो धीरे धीरे से रिमूव होने लग जाती हैं और हम अपनी उम्र से छोटे लगते हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गई मसाज के फ़ायदों की बात। अब हम शुरू करते हैं मसाज करना, बट इससे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ें आपको बताते हैं। मतलब कहने का मतलब है कि हम मसाज किससे करेंगे। अब कई लोग क्या है, मसाज किसी क्रीम से करते हैं, मॉइस्चराइज़र से करते हैं, बट मैं यहाँ पे प्रीफर करूँगी कि आप ऑयल से मसाज कीजिए, क्योंकि ऑयल से अच्छा मॉइस्चराइज़र हो ही नहीं सकता। दोस्तों, इसके लिए आप अपने मनपसंद जो भी ऑयल आपको पसंद है आप ले सकते हैं। जैसे आप बादाम तेल ले सकते हैं, तिल का तेल ले सकते हैं, ओलिव ऑयल ले सकते हैं, नारियल का तेल ले सकते हैं। और अगर आपकी स्किन है ऑयली तो मैं आपको स्पेशली बताऊंगी, आप या तो जोजोबा ऑयल इस्तेमाल कीजिए, आर्गन ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये ऑयल बहुत ही लाइट होते हैं जो आपके लिए परफेक्ट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मसाज करना। मसाज शुरू करने से पहले हमें अपनी बो-, अपनी बॉडी को और अपने माइंड को कर लेना है रिलैक्स। अब रिलैक्स कैसे करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। और मैं अभी इस कोकोनट ऑयल से मसाज करने वाली हूँ। तो हमें अपनी फिंगर पे थोड़ा थोड़ा सा ऑयल ले लेना है और ये जो पोर्शन है ना, कान के पीछे वाला पोर्शन, इधर भी और इधर भी हम इस, इस पे ऑयल लगाएंगे और हमें 10 बार ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 10 बार हमें इधर करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10।
दोस्तों, जब हम ये वाले इस पोर्शन पे मसाज करते हैं सर्कुलर मोशन में, तो आप खुद फील करोगे कि धीरे धीरे से आपका माइंड रिलैक्स हो जाएगा, आपकी बॉडी रिलैक्स हो जाएगी और आपका जो माइंड है वो बिल्कुल शांत हो जाएगा। और मसाज करने से पहले ये बेसिक स्टेप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मसाज का पूरा असर हमें तभी मिलता है जब हम पूरी तरह से रिलैक्स रहें। अगर हमारे मन में, दिमाग में अगर कोई खिचड़ी पक रही है तो हम मसाज का वो आनंद नहीं ले सकते, मतलब हमें मसाज के वो फ़ायदे मिल ही नहीं सकते। तो पहले हमें अपनी बॉडी और माइंड को कर लेना है रिलैक्स। तो इस तरह से हम पूरी तरह से करेंगे। आप 10 से 20 बार भी कर सकते हैं। 1-2 मिनट के लिए मसाज करें, उसके बाद आप फील करेंगे कि आपका जो माइंड है बिल्कुल रिलैक्स हो चुका है। और अब हम अपने मसाज की शुरू करेंगे। तो इसके लिए हमें अच्छे से ऑयल ले लेना है, मतलब भर भर के ऑयल लेना है, ऐसे कंजूसी नहीं करनी है। पूरे फेस पे अच्छे से ऑयल लगा लेना है। बट ऑयल लगाने से पहले ध्यान रखना है आपको अपना फेस अच्छे से वॉश क्लीन कर लेना है, ताकि इसका पूरा जो असर है वो स्किन के अंदर तक जाए। ये जो ऑयल हम लगा रहे हैं स्किन के अंदर तक पेनिट्रेट करे और आपकी स्किन को बहुत अच्छा सा फ़ायदा दे। मतलब ऑयल लगाने में कोई कंजूसी नहीं करनी, क्योंकि जब वो हम मसाज करेंगे तो हमारे हाथ बहुत लाइट चलने चाहिए, ऐसे नहीं हमें घिसना पड़े। बट अगर आपको जैसे ऐसा लगे बाद में कि ऑयल ज़्यादा है तो आप टिश्यू पेपर से क्लीन कर सकते हैं। तो अब हम नेक की मसाज शुरू करेंगे। आपको बस ध्यान से देखना है, बीच बीच में मैं आपको इंस्ट्रक्शन देती रहूँगी कि मसाज आपको कहाँ कहाँ पे कैसे करनी है। जब नेक पे हो जाए 2 मिनट के लिए, अगर नेक पे मसाज करने के बाद ये जो हमारा जो लाइन है इस पे हमें थोड़ी कस के मसाज करनी है। इससे जो डबल चिन की प्रॉब्लम जो लोगों को हो जाती है वो इकट्ठी नहीं होगी स्किन, और आपकी जो जो लाइन है वो भी बहुत शार्प बनेगी। तो इस पर मसाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वैसे भी एजिंग जो इफ़ेक्ट होते हैं इस वाले एरिया पे सबसे ज़्यादा आते हैं, या इस वाले एरिया पे या इधर, तो यहाँ पे आप अच्छे से मसाज करें। अब आप अपने चिन चिन की मसाज करेंगे धीरे धीरे से। एक मिनट मसाज करने के बाद, मतलब ऐसा टाइम कोई वैसा बाउंड नहीं है, बट ऐसे बेसिकली थोड़ा बताना पड़ता है। आप दो मिनट भी कर सकते हैं, बट एक मिनट काफ़ी रहता है। मसाज करने के बाद हम अब चिक एरिया पे आएंगे और चिक एरिया पे बहुत सर्कुलर मोशन में आप जेंटल हाथों से मसाज कीजिए और चिक एरिया पे आपको थोड़ी देर ज़्यादा मसाज करनी पड़ेगी।
और जो यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है इस पे भी आप मसाज ज़रूर करें, क्योंकि हम क्या है कि आगे आगे तो मसाज कर लेते हैं बट इधर मसाज करना भूल जाते हैं, बट हमें पूरे फेस पे मसाज करनी है। और जो चिक एरिया होता है वो हमारा फेस का कहते हैं ना मेन पॉइंट होता है, तो यहाँ पे मसाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट मसाज पे ध्यान रहे कि आप लाइट हैंड से करें, आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है, क्योंकि स्किन पे कभी प्रेशर की ज़रूरत नहीं होती है। प्रेशर उन लोगों को लगाना पड़ता है जो महीने में दो चार महीने में छः महीने में एक बार अपने स्किन पे फेशियल करवाते हैं या फिर मसाज करते हैं। बट अगर आप रेगुलर अपनी स्किन की केयर करते हो तो आपको किसी भी एक्स्ट्रा प्रेशर की ज़रूरत नहीं है। जो मूछों पे भी हम मसाज करेंगे। अभी नोज पे, नोज वा-, नोज के इस वाले पोर्शन में आपको ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स की प्रॉब्लम्स हो सकती है, तो आप यहाँ पे थोड़े से प्रेशर से भी मसाज कर सकते हैं, क्योंकि मसाज करने से ये लूज हो जाते हैं जो इज़िली रिमूव हो जाओगे, रिमूव हो जाते हैं फिर। तो नोज के बाद हम अंडर आइज़ पे मसाज करेंगे। बट अंडर आइज़ की जो स्किन होती है वो बहुत ही आ, कहते हैं संवेदन संवेदनशील होती है, मतलब बहुत ही सॉफ्ट रहती है। तो हम इस पर धीरे धीरे से मसाज करेंगे, बिल्कुल भी प्रेशर नहीं लगाना है। आंखों को बंद करके फील करते हुए हमें मसाज करनी है। आपको वन टू थ्री ऐसे आपको टेन टाइम्स आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ अपनी फिंगर को लेके जाना है। अगर आपको यहाँ पे wrinkles की प्रॉब्लम है तो वो धीरे धीरे से रिमूव होने लगेगी। अब हम करेंगे अपनी आईब्रो की मसाज। आईब्रो की मसाज हम कैसे करेंगे? आईब्रो को हमें ऊपर की तरफ उठाना है इस तरह से। ऐसे हम कुछ स्टेप्स में कर लेंगे, जैसे one two three four five six fifteen twenty तक हम ऐसे कर लेंगे। इसी तरह से इसको भी दूसरी वाली आईब्रो की भी ऊपर की तरफ उठाएंगे, जिससे ये जो कई लोगों की ये स्किन ना धीरे धीरे लूज होना शुरू हो जाती है तो बहुत गंदी लगती है, मतलब एजिंग एजिंग जो इफ़ेक्ट होता है वो यहीं से ही आ, आता है। तो अगर आप इस तरह से अगर रेगुलर मसाज करते हो तो आपकी जो स्किन है वो नीचे की तरफ नहीं लटकेगी और आप हमेशा, आपकी आंखें हमेशा खूबसूरत और यंग बनी रहेंगी। तो फ्रेंड्स अब हमें करनी है फोरहेड की मसाज। फोरहेड की मसाज हम कुछ इस तरह से करेंगे सर्कुलर मोशन में।
दोस्तों अभी पूरे फेस पे, नेक पे अच्छे से मसाज हो चुकी है। मसाज का टाइम आप अपने अनुसार बढ़ा भी सकते हो। तो जैसे मैंने यहाँ पे दो मिनट की तो आप चार मिनट भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब आप अगर जितना आपके पास समय है उतना आप मसाज कर सकते हैं। अब हम कुछ बेसिक मसाज के स्टेप्स और करेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे आपको बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स महसूस होगा। तो सबसे अब हम करेंगे फिंगर मसाज। तो इस तरह आप ना दो से तीन मिनट तक अपनी फिंगर के जो टोज़ होते हैं इनसे हम मसाज करेंगे, आपको कुछ अलग ही रिलैक्स मिलेगा। हम्म। तो दोस्तों ये तो हो गई फिंगर मसाज। अब हम करेंगे स्लैप मसाज। स्लैप मसाज का मतलब है अपने आप को हमें चाटे मारने हैं, <laughs> थप्पड़ मारेंगे अपने आप को, बट थप्पड़ बहुत ज़ोर से नहीं, अपने धीरे धीरे से हम थप्पड़ मारेंगे इस तरह से। ये हमारी मसाज का लास्ट स्टेप है। इस स्लैप मसाज से ना स्किन पे बहुत अच्छा आपको रिलैक्स मिलेगा और इससे स्किन पे अलग ही ग्लो, अलग ही चार्म आपको देखने को मिलेगा। तो आप ये मसाज आप अपने घर पे इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि अगर अगर आपके घर में कोई और है मसाज करने वाला जिसको प्रॉपर मसाज करनी आती है, आप उससे भी करवा सकते हो। अगर नहीं है तो आप खुद से भी मसाज कर सकते हो, क्योंकि खुद से मसाज करने का भी अपना ही एक अलग एक्सपीरियंस होता है। तो दोस्तों अब हमारी मसाज हो चुकी है कंप्लीट, और समय की मैंने पहले भी बताई थी, आप समय को कम और ज़्यादा कर सकते हो, पाँच मिनट कर सकते हो, दस मिनट कर सकते हो, पंद्रह मिनट तक आप अपने फेस पे मसाज कर सकते हो। दोस्तों अब हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर आपकी स्किन है ऑयली तो आप एक टिश्यू पेपर लीजिए और एक्स्ट्रा ऑयल को रिमूव कर दीजिए। अगर आपकी स्किन है नॉर्मल तो आपका ये पूरा ऑयल आपकी स्किन के अंदर चला जाएगा और आपको रिमूव करने की ज़रूरत नहीं, आप ऐसे ही रिलैक्स होके सो जाइए। और ये मसाज अगर हम रात के समय सोते समय करें तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि रात को जब हम सो जाएंगे तो हमारी जो स्किन है वो रिलैक्स मोड में रहेगी, रिपेयरिंग मोड में रहेगी। और जब हम सुबह देखेंगे तो हमारी जो स्किन है वो चमचमाती दमदमाती हुई आपके सामने दिखेगी, तो आप खुश हो जाओगे। तो फ्रेंड्स ये तो था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और मसाज करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you, bye bye.